Hi friends, I am Renu Singh. तो आज का हमारा जो सेशन होने वाला है वो थोड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको 35 क्वेश्चंस बताऊंगी कि कैसे उसको 20 मिनट्स में सॉल्व कर सकते हैं रीजनिंग के। तो हमारा जो क्वेश्चन का आज सेट है वो आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा, क्योंकि सेम टू सेम इसी टाइप के आपको पीओ प्री में, स्पेशली एसबीआई पीओ प्री में इसी टाइप के क्वेश्चंस सेट किए हुए मिलेंगे। तो हम देखते हैं कि हमारा अप्रोच, अप्रोच कैसा होना चाहिए सॉल्व करने का क्वेश्चंस को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टाइम वेस्ट किए बिना। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, 12 people sit were seat, seated around a triangular table facing inward such that three people were seated on each edge and one person on each corner. तो हमारा मेंशन कर दिया है कि यहाँ एक ट्रायंगुलर शेप का टेबल बनेगा। तो चलिए फटाफट टेबल बना लेते हैं। तो हम केसेस ले लेते हैं। हमारा जो पहला है ट्रायंगल हमने लिया और एक हमने दूसरा ले लिया। तो ये हमारा पहला हुआ और ये हमारा दूसरा हुआ। चलिए इसमें बोल दिया है कि थ्री पीपल एजेस पे बैठेंगे और वन वन करके कॉर्नर पे बैठेंगे। तो हम हमारा एक कॉर्नर पे करके बैठेंगे और एजेस का भी हमने ड्रॉ कर लिया और यहाँ मेंशन कर दिया है कि सारे के सारे इनसाइड फेस करेंगे। तो हमें एरो बनाने का टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो ये हम फटाफट बना लिए। हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, only five people sit between J and I. J और आई के बीच में फाइव पीपल बैठ रहे हैं। मान लेते हैं हमारा जे यहाँ बैठा हुआ है और आई यानी कि one, one two three four five, यानी कि आई हमारा यहाँ सिट करना चाहिए। और मान लेते हैं कि हमारा, अ, जे इस केस में यहाँ बैठ रहा है और आई हमारा वन टू थ्री फोर फाइव, यानी कि आई हमारा यहाँ बैठेगा। अब बोल क्या रहा है, E who sits at one of the corner, E who sits at one of the corner is third to the right of I. I के थर्ड राइट में होना चाहिए ई को, यानी कि, अ, वन टू थ्री इस वाले केस में ई को हमारा यहाँ होना चाहिए और हमारे इस वाले केस में वन टू थ्री ई को हमारा यहाँ होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है, F who is second to the left of I. I के लेफ्ट में सेकंड होना चाहिए, यानी कि हमारा फर्स्ट वाले केस में आई यहाँ बैठा हुआ है तो ओ, हमारा सेकंड होना चाहिए, यानी कि वन टू यहाँ पे हमारा एफ को होना चाहिए। और ये सेकंड वाले केस में हमारा एफ को इस जगह पे होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट क्या बोलता है, F who is second to left of I is immediate left of D. Left of D होना चाहिए इमीडिएट, तो हमारा डी सेकंड वाले केस में यहाँ बैठेगा और फर्स्ट वाले केस में इमीडिएट लेफ्ट ऑफ डी, यानी कि हमारा डी यहाँ बैठेगा। चलिए अब इसके बाद क्या बोल रहा है, only two people sit between F and G. F और जी के बीच में दो ही इंसान होने चाहिए, तो एफ एंड जी के बीच में हमारा दो इंसान होने चाहिए। तो इस, अ, G who is immediate neighbour of J, और जी को इमीडिएट नेबर होना चाहिए जे का, यानी कि हमारा जी यहाँ पे होगा, तभी तो इन दोनों के बीच में दो होगा। और इस वाले केस में भी हमारा जी यहाँ पे होगा, जी यहाँ पे होगा। इसके बाद बोल क्या रहा है, इसके बाद बोल रहा है कि A B and C were seated in a, in the middle of each edge. अच्छा, मतलब हमारा ए बी सी जो है वो इन इस मिडल के में बैठेगा, यानी कि इस जगह पे, इस जगह पे और इस जगह पे, वो कहीं साइड में नहीं आएगा। और इसके बाद देखते हैं two people sit between K and A. K और ए के बीच में सिर्फ दो इंसान को होना चाहिए, तो हम कहाँ पुट करेंगे ये हमें अभी कोई आइडिया नहीं है कि ए बी सी को हम किस किस जगह पे पुट कर सकते हैं। मिडल में तो बैठेगा लेकिन कोई आइडिया नहीं कि कहाँ पुट कर सकते हैं। तो हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, E is an immediate neighbour of both L and H. E क्या होगा, इमीडिएट नेबर होगा बोथ एल और एल और एच का। तो हम मान लेते हैं हमारा एल यहाँ पे बैठा हुआ है और एच इस केस नंबर वन में यहाँ बैठा हुआ है, और इस केस में हम मान लेते हैं हमारा एल यहाँ पे है और एच यहाँ पे बैठा हुआ है। H who is an immediate neighbour of B, चलिए एक पॉइंट हिंट मिल गया कि हमारा यहाँ पे बी होगा और इस केस में हमारा बी यहाँ पे होगा। और देखते हैं इसके अलावा और कोई पॉइंट हमारा अगर मिसिंग हुआ हो, हुआ हो तो एक बार चेकआउट कर लेते हैं हम, ताकि जिससे हमारा ये क्वेश्चन राइटली सॉल्व हो सके। तो स्टार्टिंग से हम लोग इसको जस्ट जल्दी से गो थ्रू कर लेते हैं। Only five people sit between J and I. J and I के बीच में फाइव पीपल होना चाहिए, अ, जिसमें जे और आई को कॉर्नर में नहीं होना चाहिए। E who sits at one of the corner sits, uh, third to the right of I.
F, who is second to the left of I, is an immediate left of D. Only two people sit between F and G. G, who is an immediate neighbor of J. A, B, C were seated in the middle of the each edge. Two people sit between K and A. चलिए हमारा ये एक पॉइंट मिसिंग था जो हम अभी इसको पुट करेंगे। A who does not sit near I, A जो है वो हमारा आई के पास नहीं बैठेगा और दो पीपल होना चाहिए के और ए के बीच में। तो हम अगर के को आई के पास में हमारा ए नहीं होना चाहिए, तो हमारा केस में यहाँ पे इस जगह पे हमारा सी बैठना चाहिए और इस जगह पे हमारा ए, और इन दोनों के गैप के बाद इस वाले केस में यहाँ तो इन कोई जगह ही नहीं बैठ रहा है के के बैठने के लिए, तो हमारा केस यहाँ ये वन नंबर एलिमिनेट हो जा रहा है। और इस वाले में हम देखते हैं कि अगर हम के को यहाँ पुट करेंगे तो ए हमारा यहाँ बैठ सकता है, क्योंकि इस जगह पे ये जो जी है और ये जो जे है, इन दो इंसान का गैप हो जा रहा है और ये जो खाली प्लेस है इस जगह पे हमारा सी बैठेगा। तो हमारा राइट क्वेश्चन का राइट सॉल्यूशन ये रहा। तो इसी तरह हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होता है, इसके बेस जो हमारा फाइव क्वेश्चंस रहेंगे वो इजीली सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि हमारा जो पजल था वो सॉल्व हो चुका है। इसके बाद हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है जो हमें सॉल्व करना है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये एक छोटा सा क्वेश्चन है जिसको हम लोग सॉल्व करेंगे कि कैसे कर सकते हैं। जैसे हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है कि study the following information carefully and answer the questions given beside. Nine boxes है वेयर केप्ट, ये भी एक टाइप का पजल है और काफ़ी इंटरेस्टिंग पजल है। चलिए इसको जल्दी से हम लोग सॉल्व करते हैं, कैसे सॉल्व करते हैं। जैसे हमारा क्वेश्चन है, nine boxes were kept one above the other in the form of sticks. They contain different mobile phone brands. No two box contain the same brand. चलिए बता दिया कि नाइन बॉक्सेस हैं। Three boxes are kept between Xiaomi and Micromax, तो and two boxes are kept between Vivo and iPhone. चलिए इसको जल्दी से हम लोग सॉल्व करते हैं कि क्या होगा। मान लेते हैं हमारा एक केस ले लेते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे वन नंबर केस ले लेते हैं कि जो थ्री बॉक्सेस था वो Xiaomi और माइक्रोमैक्स, माइक्रोमैक्स के बीच में था। तो हमारा यहाँ पे हमने लिख दिया, फुल नेम लिखने का आपको ज़रूरत नहीं है एग्ज़ाम में, शॉर्टकट लिख के आप ट्राई कीजिएगा कि सॉल्व करने सके। मैं फिर भी अभी फुल नेम लिख लेती हूँ।
देखिए हमने ये थ्री बॉक्सेस इसमें फिट कर दिया है जायोमी और माइक्रोमैक्स। और हमारा दूसरा जो केस होगा उसमें हम लोग यहाँ पे माइक्रो और ये हमारा थ्री जायोमी। इसके बाद क्या बोल रहा है, two boxes are kept between Vivo and iPhone, iPhone which is kept just above Micromax. तो यहाँ पे हमारा आईफोन होना चाहिए इस जगह पे, तो iPhone just above Micromax, iPhone just above Micromax. यहाँ पे हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, two boxes are kept between Vivo and iPhone. iPhone के बीच में और वीवो के बीच में दो होना चाहिए, और जबकि आईफोन माइक्रोमैक्स के ऊपर हो-, ऊपर होगा। तो हमने यहाँ पुट किया है कि माइक्रोमैक्स हमारा यहाँ पे बैठा हुआ है। इन दोनों जगह पे हमने माइक्रोमैक्स को बैठा दिया। अब दोनों के बीच में गैप, तो यहाँ पे दो पीपल माइक्रोमैक्स और वीवो के बीच में, यहाँ पे हम मान लेते हैं एक माइक्रो है, एक यहाँ पे एक पर्सन देके यहाँ पे हम वीवो कर दे रहे हैं। और इस जगह पे इन दोनों के बाद देके वन टू, इस जगह पे ये हमारा वीवो हो गया। इसके बाद हमारा बोल के आ रहा है Nokia is just above Xiaomi, Nokia Xiaomi के ऊपर होना चाहिए। अब हमारा यहाँ पे ये जगह नोकिया का हो गया। LG is just above Oppo, LG just above Oppo के होना चाहिए। तो हम देख रहे हैं इस वाले केस में यहाँ दो जगह एक खाली है, तो हम मान लेते हैं कि एंड, और इसके बाद वाला पॉइंट हम देख लेते हैं एक बार कि और कुछ हो सकता है क्या। One box is kept between Lenovo and Samsung which is kept below Lenovo. तो हमारा वन बॉक्स होना चाहिए लेनोवो और सैमसंग के बीच में। तो चलिए इसको हम डॉ-, में डॉट दे के काउंट कर दें, one two three four five six seven eight, यानी कि ये जो पॉइंट है ना ये वन में काफ़ी सही बैठ रहा है। जो हमारा यहाँ पे L G is just above Oppo, तो इस जगह पे एल जी होगा, यहाँ ओप्पो होगा, और यहाँ पे one box kept between Lenovo and Samsung, Samsung which is kept below Lenovo, तो हमारा इस जगह पे लेनोवो होगा, इस जगह पे हमारा लेनोवो होगा और इस जगह पे हमारा सैमसंग होगा। तो ये हम हमारा इस क्वेश्चन का ये एकदम राइट सॉल्यूशन होगा। अगर हम लोग केस टू में हमारा यहाँ बैठ नहीं रहे सही से, अगर हम देख रहे हैं तो यहाँ हमारा नंबर ऑफ पर्सन इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि अगर मान लीजिए हम लोग यहाँ अगर कुछ पुट करें, यहाँ अगर लेनोवो सैमसंग कुछ बैठा नहीं सकते हैं और एलजी और ओप्पो को भी हम लोग सही प्लेस पे नहीं दो कन एक के बाद एक पुट नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ कोई स्पेस ही नहीं है, तो ये हमारा अप्रोच गलत हो गया। अब मान, अब इसके बाद हम लोग देखते हैं हमारा जो थर्ड क्वेश्चन है।
कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग बड़ी आसानी से। जैसे एक इस टाइप का क्वेश्चन भी रहता है हमारे क्वेश्चंस में, जो हमारा रीजनिंग का पेपर रहता है उसमें इस टाइप का भी क्वेश्चन रहता है जिसे हमें सॉल्व करना रहता है। जैसे यहाँ पे देखिए हमारा क्या दिया हुआ है, एक कोडिंग क्वेश्चन दिया हुआ है कि जिसमें बोला गया है कि डायरेक्शन जो मेंशन किया गया है कि study the following information and answer the giving questions. इसमें क्लियरली मेंशन है इन एन आर्टिफिशियल लैंग्वेज, ये एक दिया हुआ है कोडिंग बेस दिया हुआ है कि हाँ लैंग्वेज दे दिया है कि इस वर्ड का ये probability pretend result is written as this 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 ऐसे बोल के दे दिया है। तो हम इसमें जब क्वेश्चन देख रहे हैं ना तो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं कि बहुत सारे नेम जो, जो वर्ड्स दिए हुए वो सिमिलर है। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पे ये जो प्रिटेंड है ये इस प्रिटेंड के साथ सिमिलर है, ये रेस्पॉन्स इस रेस्पॉन्स के साथ सिमिलर है। तो इस क्वेश्चन को करने का सबसे सिंपलेस्ट अप्रोच क्या होता है ना कि आप ये इस क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा, इस क्वेश्चन को आपको अच्छे से देखना है, इस क्वेश्चन को आपको अच्छे से देखना है और देख के फुल एनालाइज करना है कि ये कहीं कोई सिमिलर क्वेश्चन तो नहीं है कि जिसका कुछ ना कुछ मीनिंग सेम हो। को सॉल्व करने का सबसे क्विक और इजी वे है, सिंपली आप इसको कोई एक, अ, डिस्क्राइब कर लीजिए कि किससे किससे हम किसको, अ, बता सकते हैं कि कौन सा वर्ड के लिए कौन सा कोडिंग वैल्यू दिया गया है। जैसे हम मान लेते हैं ये प्रिटेंड के लिए हमने अंडरलाइन किया तो इस वाले इस पे इस तरफ में हम देख रहे हैं कि सिमिलर कौन सा है, तो देखिए देखिए यहाँ पे ये कोडिंग वैल्यू सिमिलर है और हमने ये रिजल्ट के लिए क्रॉस किया तो इन दोनों में हम देख रहे हैं कि हमारा ये वाला कोडिंग वैल्यू सिमिलर है। इसी तरह रिस्पॉन्स के लिए हमने इस तरह की लाइन ड्रॉ की तो हमने देखा कि ये जो वैल्यू है ये दोनों सिमिलर थे। तो जो बच गया है, जो प्रोबेबिलिटी के लिए बचा तो हमारा ये हुआ के एंड हुआ, प्रोबेबिलिटी के लिए हमारा इस वर्ड के लिए हमारा ये अल्फ़ाबेट बच गया, पोटेंशियल के लिए हमारा ये बच गया कोडिंग वैल्यू, और कीन के लिए हमारा ये कोडिंग वैल्यू बच गया। इसके बेस जो हमारा क्वेश्चंस होते हैं, जैसे कि जो क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं वो इस तरह के क्वेश्चन होते हैं कि find the code of probability, और इसके बाद होता है कि find the code of keen, find the code of pretend probability, या फिर एक ऐसा क्वेश्चन भी होता है जो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जैसे मान लीजिए find the possible code for pretend प्रोबेबिलिटी सिनारियो। इसमें आपको करना क्या होगा, इसमें आपको जो हमारे ऑप्शंस दिए रहेंगे, जैसे मैं एक दो ऑप्शंस आपको लिख के दिखा देती हूँ कि हमारे किस टाइप के ऑप्शंस रहेंगे। जैसे हमारा एक ऑप्शन ये है, इसमें दिया है हमारा के एंड बी ऐसे दिया हुआ है, ऑप्शन बी दिया हुआ है हमारा K T hash G at the rate. ऐसे मान लीजिए अभी तो मैं दो ही लिख रही हूँ, ऐसे आपके पांच ऑप्शंस होंगे। आपको फटाफट एनालाइज करना है कि प्रिटेंड और प्रोबेबिलिटी का तो हमें मालूम है कि प्रिटेंड और प्रोबेबिलिटी का ये दो होता है, एक प्रिटेंड का यहाँ पे और एक प्रोबेबिलिटी का, ये हमें पता चल जा रहा है कि प्रिटेंड और प्रोबेबिलिटी का कौन सा हो रहा है। और ब-, जो इन सारे ऑप्शंस में से, जो इन सारे में से जो आपके पास जो नहीं होगा, जो डिफरेंट होगा, वही हमारा सिनारियो का होगा। तो ऑब्वियसली हमने देखा कि यहाँ पे के जो एंड है ये और ये टी हैश हमारा इसमें है, प्रिटेंड और प्रोबेबिलिटी का है। तो सिर्फ ये बी और ये सी जो है, जो हमारा इस पूरे के पूरे, इस पूरे के पूरे बॉक्स में कहीं पे भी नहीं है, तो ये ऑब्वियसली सिनारियो का कोडिंग वैल्यू होगा। तो हम लोग इसको फटाफट इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो हमारा इस केस में ये ऑप्शन ए राइट होगा और ऑप्शन बी रॉन्ग होगा। तो इसके बा-, इसी, इसी टाइप के क्वेश्चन बेस्ड रहेंगे, अ, आपके एग्जाम में और कुछ खास नहीं रहेंगे क्योंकि ये पीओ लेवल के क्वेश्चंस हैं और इसी टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे। इसके बाद हम देखते हैं कि हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन क्या है। ये हमारा एक क्वेश्चन है, डायरेक्शन बेस्ड है, तो हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं कि कैसे सॉल्व करते हैं। जैसे हमारा क्वेश्चन बोल रहा है क्या कि Narendra starts walking from his office which is also his house towards the badminton club. तो नरेंद्र क्या कर रहा है, नरेंद्र चलना स्टार्ट किया अपने ऑफिस के लिए which is also his house towards the badminton club, उसके घर के पास है, तो बैडमिंटन क्लब के क्लब से वो चलना स्टार्ट किया। He starts from the front gate of his house and walks 5 kilometer in the east direction. वो क्या किया, वो, अ, अपने, अ, घर से, अपने घर से स-, ऑफिस के, यहाँ हमारा बोल रहा है Narendra starts walking from his office, वो अपने ऑफिस से स्टार्ट, अ, ऑफिस से निकल रहा है अपने घर के लिए और अपने बैडमिंटन क्लब जाने के लिए। हमारा क्वेश्चन ये बोल रहा है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं कि कैसे, तो वो स-, सबसे पहले हम लोग लिखते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे वो, ये उसका स्टार्टिंग पॉइंट है, यहाँ पे वो ऑफिस हाउस में है, यहाँ से वो स्टार्ट कर रहा है। तो वो जा कहाँ रहा है, वो 5 किलोमीटर जा रहा है ईस्ट डायरेक्शन। तो मान लेते हैं हमें हमारा ये 5 किलोमीटर वो ईस्ट डायरेक्शन गया नरेंद्र।
इसके बाद क्या बोल रहा है, then turns left and walks 2 kilometre. इसके बाद वो लेफ्ट मुड़ा और 2 किलोमीटर चला। फिर उसके बाद उसने क्या किया, he turns left again and walks 4 kilometre. इसके बाद क्या, वो 4 किलोमीटर लेफ्ट मुड़ा और चला। फिर क्या किया है, then he turns to his right and walks 3 kilometre. मतलब अब वो ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा था, यानी कि वेस्ट डायरेक्शन में, तो अब वो अपने राइट मुड़ेगा, यानी कि अपने नॉर्थ तरफ मुड़ेगा, तो वो अपने नॉर्थ तरफ मुड़ के 3 किलोमीटर चला और उसके बाद वो टर्न्स लेफ्ट, फिर वो ए, 1 किलोमीटर लेफ्ट मुड़ा, यानी कि वापस वो वेस्ट की तरफ जाएगा 1 किलोमीटर। उसके बाद क्या करेगा, then he turns to his left again and walks 4 kilometre. इसके बाद उसने क्या किया कि वो 4 किलोमीटर वापस अपने लेफ्ट की तरफ, यानी कि वो साउथ डायरेक्शन में फिर जाएगा, अपने लेफ्ट की तरफ वो साउथ डायरेक्शन में गया, वो 4 किलोमीटर यहाँ चला साउथ डायरेक्शन में। और इसके बाद क्या करे, then turns to his right and walks 12 kilometre. इसके बाद वो क्या कर रहा है, वो 12 किलोमीटर राइट डायरेक्शन में जा रहा है, यानी कि अपने राइट डायरेक्शन में वो 12 किलोमीटर चल रहा है। इसके बाद and finally turns right and walk 3 kilometre. इसके बाद वो 3 किलोमीटर राइट चल रहा है और 3 किलोमीटर ये हमारा हो गया। And walk 3 kilometre and thus reaches the front gate of badminton club, यानी कि ये उसका बैडमिंटन क्लब था, इसका फ्रंट गेट वो पहुँच गया इस जगह पे। तो इसके बेस जो हमारे क्वेश्चन पूछे जाएँगे वो इस तरह के हैं। जैसे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, in which direction Narendra from his office, कहाँ से, his office, before he started walking the 12 kilometre distance. जब वो 12 किलोमीटर डिस्टेंस स्टार्ट कर रहा है तो वो किस डायरेक्शन में था उसके ऑफिस से। तो हमारा ऑफिस यहाँ पे था, इस पॉइंट पे हमारा ऑफिस था, इसके वो किस डायरेक्शन में है जब वो 12 किलोमीटर के लिए जा रहा है, तो हमारा इसके अनुसार वो नॉर्थ डायरेक्शन में, क्योंकि हमारा जो डायरेक्शन होता है वो इस तरह होता है, नॉर्थ साउथ, और ये हमारा ईस्ट और ये वेस्ट। तो ये नरेंद्र के एकदम नॉर्थ में है, जब वो जा रहा है, मुड़ रहा है 12 किलोमीटर के लिए, तो ये हमारा आंसर क्या होगा, फ्रॉम हिज ऑफिस हाउस पूछा गया है, यानी कि इस जगह से वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, तो ये जो पॉइंट है ये हमारा नॉर्थ होगा। तो हमारे फर्स्ट वाले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, नॉर्थ होगा। हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नरेंद्र ऑफिस और house is in which direction with respect to badminton club front gate. तो हमारा बैडमिंटन क्लब का फ्रंट गेट से if Narendra badminton club is facing north, अगर ये हमारा नॉर्थ फेस करेगा, ये साउथ, तो हमारा जो, हमारा जो नरेंद्र का जो ऑफिस है और घर है वो किस डायरेक्शन में होगा, बैडमिंटन क्लब के फ्रंट गेट से। तो ये हम लोग क्लियरली देख रहे हैं, अगर ये नॉर्थ फेस करेगा तो ये हमारा नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में होगा, क्योंकि इस वाले डायग्राम में जो हमारा डायग्राम है ये अगर हमारा साउथ इस ये तो हमारा साउथ फेस कर रहा है, लेकिन क्योंकि यहाँ ये जो गेट है ये तो हमारा इस, इस डायरेक्शन में यानी कि साउथ फेस कर रहा है। अगर ये नॉर्थ फेस करेगा तो ये साउथ के अकॉर्डिंग ये हमारा साउथ ईस्ट में हो रहा था, तो हमारा नॉर्थ के अकॉर्डिंग ये नॉर्थ वेस्ट में ये चीज होगा, तो इसका आंसर होगा north west. If Narendra's badminton club is facing south, in which direction did he start walking? तो इसका सिंपल सा आंसर है कि वो ईस्ट की तरफ ही जाएगा, क्योंकि बैडमिंटन क्लब अब साउथ फेस कर रहा है तो वो स्टार्ट वॉकिंग किया ईस्ट के तरफ से ही। तो हमारा कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस भी रहता है इस टाइप का, वन मार्क्स कैरिंग रहता है, इस टाइप के क्वेश्चंस भी रहते हैं। जैसे हमारा ये क्वेश्चन है, if a meaningful word can be formed using third, fourth, ninth and twelfth letter of the word discrimination, then what is the first letter of the newly formed word? If more than one meaningful word can be formed, mark your answer Z. If no word can be formed, mark your answer X. जैसे ये एक क्वेश्चन दिया हुआ है कि इसका थर्ड, फोर्थ और नाइन, थर्ड, फोर्थ, नाइन्थ और ट्वेल्थ लेटर को से ऐसा कौन सा वर्ड बनेगा जिसका फर्स्ट लेटर आपको बताना है। अगर उस, अ, जो चार जो, अ, लेटर्स है उनसे अगर एक से ज़्यादा वर्ड बनेंगे तो आपको आंसर जेड करना है, अगर नहीं बनेगा कोई भी वर्ड तो उसको आपको एक्स मार्क करना है। तो इसमें हमारा देख, हमारा जो थर्ड, फोर्थ और नाइन्थ लेटर से जो हमारा वर्ड है, तो इस, इस जो वर्ड है डिस्क्रिमिनेशन, अ, इसका थर्ड लेटर है एस, इसका थर्ड लेटर है एस, अ, फोर्थ है सी, नाइन है एन और ट्वेल्व है आई। तो इसका फर्स्ट, हम्म, से हम, हम देख रहे हैं कि ये जो इसको कोई भी ऐसा वर्ड नहीं बन रहा है जिसमें हमारा जो मीनिंगफुल वर्ड हो। अगर किसी को हम मान लेते हैं अगर सी I N S, तो ये भी कुछ नहीं बन रहा है, एस I N C नहीं बन रहा है, आर आई से भी कुछ नहीं बन रहा है। तो देख रहे हैं कि हमारा इससे कोई भी मीनिंगफुल वर्ड नहीं बन रहा है। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर हम लोग मार्क करेंगे, एक्स को करेंगे, यानी कि एक्स हमारा राइट आंसर होगा। तो इस तरह के कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस भी रहते हैं हमारे। इसके बाद हम देखते हैं कि कुछ हमारा थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन रहता है।
जैसे कि ये वाला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हम आपको बताते हैं कि कैसे सॉल्व होता है। जैसे हमारे इस क्वेश्चन में मेंशन है कि डायरेक्शन दिया हुआ है, इस क्वेश्चन का डायरेक्शन पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आपसे गलती भी हो सकती है। जैसे इसमें मेंशन है, in this these questions a relationship between different element is shown in the statement, the statement are followed by two conclusion, give answer. ये स्टेटमेंट कंक्लूजन का हमारा क्वेश्चन है, ये 5 मार्क्स कैरिंग क्वेश्चन रहता है। समटाइम्स ये फोर, फोर नंबर का देता है और एक आध वैसा जो हमने इसके पहले क्वेश्चन किया वैसा मिसलेनियस भी दे देता है। तो हमारे इसमें स्टेटमेंट क्या बोल रहा है और कंक्लूजन, इसका ऑप्शंस कैसे रहते हैं आंसर में, अम, जैसे conclusion 1 follow, 2 follow, both follow, either follow या नाइदर फॉलो रहता है। तो हमारा स्टेटमेंट फर्स्ट वाला क्वेश्चन मैंने इसमें मेंशन किया है, जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है ये ए, इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है स्टेटमेंट कि हमारा जो यहाँ स्टेटमेंट दे दिया गया है कि ये हमारा स्टेटमेंट है, इसमें हमारा कंक्लूजन ये बोल रहा है, जो हमारा फर्स्ट कंक्लूजन है कि Q is greater than R। तो हम लोग स्टेटमेंट को ध्यान से देखेंगे। इसको अगर आप पेन पेपर मोड पे करने जाएँगे ना तो काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होगा। आपको इस टाइप के क्वेश्चंस को बार-बार सॉल्व करके अच्छे से आपको अपनी ग्रिप बनानी होगी, ताकि आप क्वेश्चन का जो फर्स्ट स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट ही देख के आप अच्छे से समझ जाए कि आपको ये जो कंक्लूजन 1 है फॉलो हो रहा है कि नहीं फॉलो हो रहा है। जैसे Q is greater than R, तो हम देख रहे हैं कि Q is less than N H A हो रहा है और H से बड़ा R है, तो Q और R बड़ा नहीं हो सकता है, Q कभी भी R से बड़ा नहीं हो सकता। तो हमारा ये फर्स्ट वाला जो कंक्लूजन है ये हमारा गलत है। और सेकंड वाला हम देख रहे हैं M is less than T, M is less than T, तो हमारा M Q से बड़ा और बराबर है और A से भी, अ, Q से वो बड़ा और बराबर है और हमारा T से उसका कोई रिलेशन नहीं बन रहा है, इसलिए हमारा सेकंड कंक्लूजन भी गलत हुआ। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन हम कौन सा सेलेक्ट करेंगे कि नीदर करेंगे, नीदर 1 और 2 फॉलोज। हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन का हम देख रहे हैं कि इसमें हमारा ये जो स्टेटमेंट दिया हुआ है, ये हमारा स्टेटमेंट दिया हुआ है, इसका जो हमारा कंक्लूजन दिया हुआ है इसमें बोल रहा है K is greater than और equals to U, K is greater than equals to U। इसमें हम देख रहे हैं कि हमारा K less than M है, P है एंड Q है, और Q क्या है, यहाँ Q से U का कोई रिलेशन नहीं बन रहा है, इसलिए हमारा फर्स्ट वाला कंक्लूजन भी गलत हुआ। सेकंड वाला हम देखेंगे W is greater than M, W को बड़ा होना होगा M से अगर वो राइट होगा। तो इस पॉइंट में हम देख रहे हैं कि M बड़ा तो K से है, बराबर P के है, लेकिन M और W का रिलेशन नहीं बन रहा है, इसलिए ये भी गलत हो गया। तो यहाँ पे भी हमारा आंसर नीदर होगा। अब ये थर्ड वाले क्वेश्चन में हम क्या देख रहे हैं कि ये हमारा स्टेटमेंट है, इसका फर्स्ट पॉइंट में क्या बोल रहा है, W is greater than Q, W is greater than Q। इसमें हम देख रहे हैं कि W, W, U और W बराबर है, W से छोटा S है, S और R छोटा है कि लेकिन Q बड़ा हो जा रहा है, तो इसलिए हमारा फर्स्ट वाला कंक्लूजन नहीं होगा। सेकंड कंक्लूजन हम क्या देख रहे हैं, R is less than U। तो इसमें क्लियरली इस पॉइंट से मेंशन हो रहा है कि इस पॉइंट से कि R is less than U, तो ये हमारा करेक्ट है। तो इसका आंसर हमारा क्या होगा, ओनली टू फॉलोज। और हमारा ये नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो रहा है, इसमें हमारा जो स्टेटमेंट दिया हुआ है ये स्टेटमेंट रहा। हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, हमारा क्वेश्चन बोल रहा है कि हमारा जो फर्स्ट कंक्लूजन बोल रहा है J is greater than and equals to M, तो हम देख पा रहे हैं कि J is greater than equals to K L, लेकिन M से नहीं हो रहा है, M से तो वो बड़ा हो जा रहा है, तो इसलिए हमारा ये गलत हो रहा है। X is less than J, X को छोटा होना होगा J से, यहाँ हमारा X छोटा L से है और L बराबर K है, इसलिए ये भी कंक्लूजन हमारा टैली नहीं हो रहा, तो ये भी हमारा गलत हो गया। तो इसका आंसर क्या होगा, हमारा नीदर होगा। तो इसका आंसर हमारा नीदर होगा। इसी टाइप के क्वेश्चंस रहते हैं कुछ, जैसे ये, अ, सिल-, अम, स्टेटमेंट कंक्लूजन का क्वेश्चन था, फोन नंबर कैरिंग था, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद हमारे पेपर में कैसा क्वेश्चन रहता है, इसके बाद हमारा पेपर में नेक्स्ट इस टाइप का क्वेश्चंस मिलेगा आपको देखने को। जैसे हमारा ये क्वेश्चन बोल के आ रहा है कि 10 person A to E and P to T were seated in two parallel rows containing 5 person each. चलिए ये भी हमारा एक सिटिंग अरेंजमेंट दिया हुआ है कि दो पर्सन बैठ रहे हैं टू पैरेलल रोज में। तो, तो हम लोग चलिए इसको सॉल्व भी करते हैं साथ साथ। तो हम फर्स्ट वाला ले लेते हैं और ये सेकंड हमारा ले लेते हैं। तो फर्स्ट वाले में क्या बोला है, 10 person A to E and P to T were seated in two parallel rows containing 5 person each in such a way that there is an equal distance between adjacent person and facing each other. A to E are in row 1 and Uh, rest are in other row. तो ये हमने केस ले लिया कि हाँ चल ए, दो पर्सन हैं तो हमारा एक फ-, इसमें फ-, ये सारे के सारे एक दूसरे को फेस कर रहे हैं, 5 पर्सन है। तो हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, person between P and Q faces A, A who sits second to the right of B. हमारा ए में कौन बैठ रहा है, ए में रो 1 में बैठ रहा है हमारा ए टू ई और रो 2 में हमारा बैठ रहा है पी टू टी। इसमें हमारा बोल रहा है, इसको सॉल्व करने के लिए हम एक और इधर केस ले लेते हैं। इस, इस वाले केस का नाम हम एफ रखते हैं और इस वाले का हम जी रखते हैं ताकि कंफ्यूजन ना क्रिएट हो। तो हमारा बोल रहा है person between P and Q faces A, A who sits second to the right of B. तो हमारा second to the right of B, person between P and Q faces A, A who sits second to the right of B. हमारे इस क्वेश्चन में किसी का डायरेक्शन नहीं बोला गया है कि कौन किधर बैठ रहा है, तो हम मान लेते हैं कि हमारा बी जो नॉर्थ फेस कर रहा है उसके A who sits second to the right of B, second में ए बैठ रहा है और ए को कौन फेस कर रहा है, पी एंड क्यू का बीच वाला बंदा। तो मा-, यहाँ पे भी पी हो सकता है और क्यू हो सकता है, यहाँ पे भी क्यू और पी हो सकता है। ये हमारा एक हो गया। इसके बाद क्या बोल रहा है, और इस वाले में मान लेते हैं हमारा बी साउथ फेस कर रहा है, इसके सेकेंड राइट में ए बैठेगा, तो हमारा ए क्यू एंड पी के बीच में जो बंदा है वो ए को फेस करेगा। इसके बाद बोल के आ रहा है D faces south and sit, sits and at an extreme end to the left of E. D south में बैठ रहा है और बैठ रहा है एक्सट्रीम एंड पे to the left of E. तो ई हमारा कहाँ बैठेगा, ये भी एक डाउट हो रहा है। इसके बाद का हम देखते हैं सी फेसेस पी, ये भी अभी हम नहीं पुट कर पा रहे हैं कि सी कहाँ बैठेगा। R and T are immediate neighbours, अच्छा तो हमारे आर और टी इमीडिएट नेबर्स होंगे। तो इस जगह पे ये जो ये पॉइंट है, इस वाले में अगर हम सी यहाँ पुट करेंगे तो सी पी को फेस करेगा, और हमारा बोल दिया है कि आर और टी इमीडिएट नेबर्स होना चाहिए। Immediate neighbours of E faces T, तो हम मान लेते हैं कि इस जगह पे हमारा, इस वाले पॉइंट पे हमारा P बैठ रहा है और इस जगह पे Q और यहाँ पे हमारा C फेस कर रहा है। और इसके बाद इमीडिएट नेबर्स होना चाहिए हमारा R और T को, और immediate neighbour of E faces T। तो और हमारा बोल दिया था कि D faces south and sit at an extreme end. तो हम देख रहे हैं कि हमारा एक रो में पांच ही होने चाहिए, यानी कि हमारा E यहाँ बैठेगा, T यहाँ पे होगा और R यहाँ होगा, और बचा हमारा S वो यहाँ पे होगा। D फेसेस साउथ, यानी कि हमारा ये जो सारे के सारे हैं ये साउथ फेस कर रहे हैं। फर्स्ट रो हमारा साउथ फेस कर रहा है और सेकंड रो हमारा इसमें नॉर्थ फेस कर रहा है। और इस वाले में क्या हो रहा है, इस वाले में हमारा D यहाँ पे अगर साउथ फेस करेगा तो ये सॉल्यूशन नहीं हो पा रहा है, ये पजल्ड अप हो जा रहा है, यानी कि ये हमारा गलत हो जा रहा है सॉल्यूशन। हमारा जो राइट सॉल्यूशन होगा वो ये होगा इस क्वेश्चन का। इसके बाद हम देखते हैं हमारा और जो क्वेश्चन पेपर में इसके बाद का क्या होता है। तो हमारा इस तरह का एक क्वेश्चन रहता है, जैसे हमारा कुछ ऐसा टाइप का भी क्वेश्चन रहता है, रिलेशन बेस्ड रहता है। जैसे हमारा ये क्वेश्चन बोल रहा है, in a family of eight members Aamir is the paternal aunt of Paul. तो चलिए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं साथ साथ सॉल्व करना। और नेक्स्ट uh, इसका बोल रहा है Leon is the child of Mark, Alex is the father in law of Eric. तो हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। Alex is the father in law of Eric, तो यहाँ पे हम एरिक लिखते हैं। Alex is the father in law ने जिससे शादी की है, से शादी की है उसके पापा कौन है, हमारे एलेक्स। और इसके बाद क्या बोला है, Dean is the grandmother of Leon. Dean कौन है, ग्रैंड मदर ऑफ लियोन है। तो ये हमें पता नहीं चल रहा है कि ये क्या हो रहा है। Paul is the brother in law of Eric, Eric who is not the mother of Leon. चलिए ये तो हमारा पता चल गया कि ये तो फादर होंगे और मदर ऑफ लियोन यानी कि इनका बेटा ये होगा। और हमारा बोल क्या रहा है कि Paul is the brother in law of Eric, Paul is the brother in law of Eric, यानी कि उनकी जो वाइफ है उनका ब्रदर वो होगा पॉल। इसके बाद क्या बोल रहा है लियोन, यहाँ पे एक पॉइंट था, Leon is the child of Mark. तो हाँ, ये लियोन की मम्मी कौन होगी, मार्क होगी।
ये दोनों हस्बैंड एरिक और मार्क हस्बैंड वाइफ हो गए, उनका बच्चा लियोन हो गया। उसके बाद क्या हमारा यहाँ क्या बोल रहा है, Dean is the sister in law of Aamir. Aamir का सिस्टर इन लॉ डीन है। Mark is not the sibling of Aamir. Mark कौन है? मार्क सिबलिंग आमिर का नहीं है। तो ये भी हमारा, अ, Lane is also the member of the family, only married couples can have children. अच्छा, Lane is also the member of the family, Mark is not sibling of Aamir. तो यहाँ एलेक्स की भी तो वाइफ होगी, और यहाँ पे हमारा बोल दिया है कि Dean is the sister in law of Aamir, तो इसका एलेक्स का भाई आमिर होगा, भाई या बहन जो भी, क्योंकि यहाँ पे अभी हमें पता नहीं है कि क्या है। Dean is the sister in law, तो हमारी डीन इसकी वाइफ होगी एलेक्स की, और Aamir, Mark is not sibling of Aamir. Lane is also the member of the family, only married couples can have children. तो यहाँ पे एक लेन बच गया है जो इन दोनों का बच्चा हो सकता है, एरिक और मार्क का, एरिक और मार्क का बच्चा हो सकता है लेन। अब हम लोग वापस एक बार इसको पढ़ते हैं ताकि हम लोग इसको मेल फीमेल एनालाइज करने सके। और मैंने यहाँ पे ए, पे, मेरे आगे के वीडियोस में भी मैंने मेंशन किया है कि मैं मेल के लिए मैं ऑलवेज प्लस साइन यूज़ करती हूँ, फीमेल के लिए मैं माइनस साइन यूज़ करती हूँ, और मैरिड कपल के लिए मैं हमेशा ये एरो शो करती हूँ। आपको अगर इसमें, अ, लग रहा होगा कि मैं अचानक ये एरो प्लस माइनस क्यों दि-, बता रही हूँ, ये मेरा एक्चुअली ये मेरा, अ, करने का तरीका है। तो हम लोग चलिए इसको एक बार पढ़ लेते हैं कि हमारा इससे पता चल जाए कि मेल फीमेल कौन सा। In a family member of 8, Aamir is the paternal aunt of Paul. ये हमारी पॉल की पैटर्नल आंट है। Leon is the child of Mark, ये इसका बच्चा है। Alex is the father in law of Eric, ये father in law of Eric है। Dean is the grandmother of Leon, ठीक है, ये भी हमें पता चल गया। Paul is the brother in law of Eric, ये भी हमें पता। Who is not the mother of Leon? Dean is the sister in law of Aamir. Mark is not the sibling of Aamir. Lane is also the member of the family. Only married couples can have child. तो ये हमारा बन गया, ये हमारा क्वेश्चन, इसका डायग्राम बन गया पर रिलेशन का। इसके बेस्ड हमारे क्वेश्चंस जैसे पूछे जाएँगे कि if Lane is the only son of Eric then how is Leon related to Alex. इससे हमारे इसके ऊपर क्वेश्चंस क्या पूछे जाएँगे कि अगर मैं क्वेश्चन लिखती हूँ कि हमारा क्वेश्चन क्या पूछेगा, if Len is the only son of Eric then how is Leon related to Alex. तो हम हमारा यहाँ पे बोल रहा है कि लेन अगर सिर्फ इस एरिक का इकलौता बेटा होगा, तो इसको अगर हम लोग मान ले कि ये हमारा, तो ये उसकी डॉटर होगी, तो इन दोनों का रिलेशन क्या है पॉल ये एलेक्स के साथ। तो इसी तरह के हमारे क्वेश्चंस रहेंगे। तो यहाँ पे ये क्लियरली विजिबल है कि एलेक्स का ये लियोन ग्रैंड डॉटर होगी, तो हम लोग इसका आंसर इजीली कर पाएंगे कि हाँ ये इसकी ग्रैंड डॉटर होंगी। तो हम इस तरह के क्वेश्चंस रहेंगे। ऐसी बेस्ड आपको ये 5 मार्क्स के भी आ सकते हैं, 2-3 नंबर के भी आ सकते हैं, इस टाइप के पजल, इस टाइप के ब्लड रिलेशन बेस्ड क्वेश्चंस। इसके बाद हम देखते हैं कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, जो एक हमारा सेट ऑफ पजल है। तो, तो हमारा इसका बाद वाला ये होगा क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है कि there are 6 kids A to F all have different heights and all the heights are in integers. ये भी एक हमारा अच्छा खासा क्वेश्चन है। A is taller than F but shorter than B. तो इसको सिंपल सा तरीका है, हम लोग ऐसे सॉल्व करते हैं, A is taller than F but shorter than B. इसके बाद क्या बोल रहा है, E is taller than C. ये हमारा एक पॉइंट बोला। दूसरा पॉइंट क्या बोल रहा है, E is taller than C but shorter than A. और हमारा तीसरा पॉइंट क्या बोल रहा है, B is shorter than D. और फोर्थ क्या बोल रहा है, she is not shortest, the third tallest has height 122। ये हम देख रहे हैं कि सी सबसे छोटा नहीं होगा, यानी कि ए बड़ा है हमारा ई से, एफ से और सी से भी। ई बड़ा है हमारा एफ से और सी से। और इस पॉइंट में हमारा बोल दिया गया था कि बी बड़ा होगा ए से और एफ से भी। तो यहाँ क्लियरली पता चल रहा है कि बी सबसे बड़ा होगा, बी, बी, ए, सब, अ, बी से बड़ा डी होगा, क्योंकि इस पॉइंट में हमारा ये पता चल रहा है, तो डी हमारा बड़ा होगा, उसके बाद बी होगा, फिर ए होगा।
ए के बाद हमारा सी को मेंशन किया है, C is the not, not shortest और ई सी से बड़ा होगा, तो ऑब्वियसली ई हमारा यहाँ पे होगा, सी होगा और ये एफ होगा। इस टाइप के क्वेश्चन होंगे। इसको सॉल्व करने में आपको बहुत ही कम टाइम लगना लगेगा। और हमारा बोल दिया है कि थर्ड टॉलेस्ट पर्सन का यानी कि ए का हाइट 122 होगा। इसके बेस्ड हमारे क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, who is the shortest kids, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि who is the shortest kid और what could be the height of C, जिसमें कुछ ऑप्शंस आपको दे देंगे कि हाँ मान लेते हैं सी का हाइट का, सी का, अ, अ, हाइट का ऑप्शंस आपको दे दिया कि 120 है, वन हंड्रेड, अम, 125 है, 130 है, तो इसमें ऑब्वियसली सी ए से छोटा है तो ऑब्वियसली उसका हाइट ए से, ए के हाइट से कम होना चाहिए, यानी कि 120 राइट आंसर होगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस रहते हैं। फिर कुछ, अ, क्वेश्चंस ऐसे भी रहते हैं कि जैसे, जैसे मैं एक क्वेश्चन आपको दिखाती हूँ कि हमारा एक क्वेश्चन ऐसा भी हो सकता है कि if B is 12 centimetre taller than E, what could be the height of B? इस तरह के क्वेश्चन होंगे। तो अगर B 12 centimetre taller than E है, ई से है, तो बी का हाइट क्या होगा? तो यहाँ पे इसका आपको सोचना होगा क्योंकि यहाँ मेंशन है सिर्फ ए का हाइट 122 है, तो हमारा ई का उससे एक कम होगा, 120 होगा या 119 होगा, कुछ भी हो सकता है। 122 से तो कम होगा, यानी कि 121, 20 या 19 ऐसे ही होगा। तो हम, अ, यहाँ पे हमारे जो ऑप्शंस होंगे, जैसे कि हमारा यहाँ पे, अ, ऑप्शन मैं आपको देती हूँ, 1 है 120, नेक्स्ट ऑप्शन है 133, ऑप्शन सी हमारा 140। तो हम लोग यहाँ देख रहे हैं कि ए का हाइट 122 था और हमारे ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं कि अगर मिनिमम हाइट एक पॉइंट कम होगा या उससे कम होगा, तो अगर हमारा ई का हाइट हम मान लेते हैं ई का हाइट हमारा 121 था और बी हमारा इससे 12 सेंटीमीटर बड़ा होना चाहिए, यानी कि हमारा बी का हाइट थ्री, थ्री, 133 होना चाहिए। तो हम ऑप्शंस में जो हम लोग को एग्जैक्ट वैल्यू मिली जा रहा है कि इस तरह होगा। अगर हम लोग ई का हाइट 120 करते हैं, मान लेते हैं यहाँ 120, तो यहाँ पे 132 हमारे ऑप्शंस में नहीं था, तो हम, हमें इस तरह एनालाइज करके इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करना होगा।
और हम देखते हैं इसके बाद हमारा और क्या क्वेश्चन बचता है। इसके बाद का हमारा है कुछ इस तरह के क्वेश्चंस रहते हैं, जैसे ये हमारा बोल रहा है कि in a row where all the students are facing north. चलिए अच्छा, अच्छा बात है, ये पहले ही बता दे रहा है कि सारे के सारे नॉर्थ फेस कर रहे हैं। R is third to the right of S. R क्या है, थर्ड राइट है एस के, यानी कि हमारा एस यहाँ पे है और आर इसके थर्ड राइट है। S who is 12 from the left end of the row. अच्छा, यानी कि एस यहाँ से, ये हम मान लेते हैं ये हमारा लेफ्ट एंड है और ये यहाँ ये ट्वेल्थ प्लेस पे बैठा है, यानी कि इसके आगे इस प्लेस पे 11 लोग बैठे हुए हैं। इसके बाद क्या बोल रहा है, N is fifteenth from the right end of the row and stand to the right of S at a gap of 6 student. चलिए एन क्या है, राइट एंड से 15, ये हमारा राइट एंड है, यहाँ से एन क्या है 15 प्ले, अ, 15 प्लेस पे बैठा हुआ है, यानी कि एन हमारा यहाँ बैठा हुआ है तो बीच यहाँ पे 14 लोग बैठे होंगे, तभी तो एन 15 नंबर पे आएगा। और बोल क्या रहा है, एन क्या है, 6, अ, नंबर प्लेस पे है, 6 का गैप है उसके और एस के बाद, यानी कि ऑलरेडी यहाँ पे एस का हमारा था 1 2, ये आर तीसरे नंबर पे था, इसके बाद हमारा 1 2 3, यानी कि सातवां नंबर पे हमारा एन बैठा हुआ है, तो ये हमारा ये 6 टोटल पर्सन हो गए। मैं जरा इसको हाईलाइट कर दूं, जैसे एक ये हुआ, एक ये हुआ, एक आर हुआ, एक ये प्लेस हुआ, दूसरा ये, तीसरा ये, तो ये हमारे टोटल 6 पर्सन यहाँ बैठेंगे। तो हमारा इस तरह का जो ये, अ, क्वेश्चन है, ये हमारा इस टाइप के क्वेश्चंस में हमारा क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, हमारा क्वेश्चन पूछा जाता है find the total number of the students in the row. तो इजीली हमें पता चल जाता है कि total number of the students कितने हैं। तो सिंपल सा हम लोग ये इधर एस ट्वेल्व, एस तक 12 था और इधर ये बीच के 6 और ये एन तक 15 था, तो हम लोग इसको ऐड कर लेंगे तो ये हमको इजीली पता चल जा रहा है कि ये हमारे टोटल 33 पर्सन हो जा रहे हैं। तो इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस रहते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या पूछेगा, how many student sits between R and N.
तो हमारा सिंपल सा हम लोग बोल सकते हैं आर और एन के बीच में थ्री स्टूडेंट्स का गैप है, यानी कि आर और एन के बीच में थ्री स्टूडेंट्स बैठेंगे। और इसी टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे। इस ये इस टाइप के जो ये छोटे छोटे क्वेश्चंस ये दो नंबर के तीन नंबर के देते हैं, ये आपको फाइव मार्क्स में नहीं देंगे, ये हार्डली दो तीन नंबर के ही क्वेश्चंस आते हैं। तो ये जितने सारे क्वेश्चंस मैंने आपको बताया ये सारे के सारे थर्टी फाइव क्वेश्चंस बनते हैं। स्पेशली पजल्स के तो हमें पाँच क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, और इसके अलावा जो स्टेटमेंट कंक्लूजन था उसके भी चार पाँच नंबर के क्वेश्चंस रहते हैं। फिर कुछ miscellaneous one mark carrying questions हमारे दे दिए जाते हैं। इस तरह से ये हमारा फुल 35 क्वेश्चंस का सेट बनता है जिसको हमको 20 मिनट्स में सॉल्व करना रहता है। और अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये 35 जो क्वेश्चंस है वो काफ़ी इजी थे, ऐसा कुछ डिफ़िकल्ट नहीं रहता है कि हाँ सॉल्व नहीं होगा, काफ़ी इजी रहते हैं। बस आपको एक्यूरेसी मेंटेन करनी है और अपनी स्पीड थोड़ी बढ़ानी है ताकि आप इजीली 35 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने सके और आप ये 35 मार्क्स सिक्योर कर ले ताकि आपका कट ऑफ अच्छे से क्लियर हो सके। तो आपको अगर ये क्वेश्चन हमारा कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। Thank you.